हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में आज की वीडियो में बात करेंगे हम हिंदी ग्रामर यानि की हिंदी व्याकरण का टॉपिक समास के बारे में जो समास है उसके बारे में आपको मैं पूर्ण जानकारी देने की कोशिश करूँगा और वो भी किस माध्यम से? ट्रिक के माध्यम से जो कि आपका exam में अगर question पूछा जाए समास से तो वहाँ पर जो आपका एक number पून रूप से save हो सके बिल्कुल trick के माध्यम से बताऊंगा आपको अगर question पोट अप होगा तो आपका वो एक number नहीं छूटेगा तो इस वीडियो का अपेंट तक देखते हैं कि आपको सारी इंफोर्मिशन मिल जाएगी तो नमश्कार दोस्तों मेरा नाम है दीपक आप देखे रहे हो डीके गुपता उनलाइन वीडियो स्पोक गवर्मेंट अग्जाम चलिए शू करते हैं तो आज का टॉपिक क्या हमारा समास तो पहले हम इसकी परिभाशा देख लेते हैं कि परिभाशा क्या होती है तो देखिए दो या दो से अधिक शब्दों को मिला कर नया सार्थक शब्द बनाया जाए तो उस मेल को समास कहते हैं तो दो या दो से अधिक शब्दों को मिला कर जब आपका नया सार्थक शब्द को पर आपका बनाया जाता है, निर्मान किया जाता है, तो उसको क्या का जाता है, समास कहता है, उधारण के रूप पर जैसे कि लिए देश के लिए भक्ती, तो क्या कहेंगे उसको देश भक्ती या फिर मित्यू का दंड तो क्या कहेंगे उसे मित्यू डंड तो देखलो देश के लिए भक्ति दो या दो से अधिक शब्दों को आमने क्या करा मिलाकर एक नया शब्द बनाया जो कि सार्थक रूप से जिसकी एक मीनिंग निकल रहा है जो कि क्या है देश भक्ति जिसको क्या कह सकते हो देश के लिए है भक्ति जिसमें वो क्या कहलाएगा देश भक्त कहलाएगा देश भक्ति कहलाएगी ओके तो ये थी आपकी एक परिभाशा जैन्विन अगर आपसे पूछा जाए कि समास के कितने भेद होते हैं कितने प्रकार होते हैं तो स ये निच को मैं आपको trick के माध्यम से समझाने की कोशिश करूंगा तो चलिए शुरू करते हैं तो पहला है आपका अव्यभाव समास अब यह क्या होता है तो जिश andere का पहला पद अव्य अव Да प्रधान हो उसे क्या कहेंगे अव्यवी भाव समास कहेंगे यानि कि आपका पहला पद क्या होगा परधान होगा तो उसको क्या कहेंगे अव्यवी भाव समास ये तो हो गया आपकी परिभाशा शाब्दिक रूप में चलिए ट्रिक के मादियम से समझने ही कोशिश करते हैं पहला पद क्या होता आपका प्रधान होता है, मतलब पहला पद क्या होगा आपका छोटा होगा, उधारन के तोर पर जैसे की आ जनम, आ पलस जनम, तो पहला पद देख रहे हो आप क्या है, छोटा है, आ है, या फिर दूसरा आ मरण, तो देख सकते हो आ जमा मरण, आ पहला प पद क्या है लिख रहा है छोटा है तो आपका जहां पर भी पहला पद छोटा देखने को मिले आपको वो क्या होगा आपका अव्यभाव समास कहलाएगा और उसी के साथ में नोट करने की बात है ध्यान रखीगा नोट करके लिख रखा मेंने आपके लिए कि एक ही शब्द रात जमा रात दिनो दिन दिन जमा दिन तो जहां पर आपके शब्द रिपीट हो रहे हों जैसे हात हो हात रात दिनो दिन इस परकार के शब्द एक ही शब्द बार बार रिपीट हो रहे हैं तो वो भी आपका किस परकार का समास होगा अव्यभाव समास होगा दूसरा आप यहाँ पर क्या बोल रखा है, दूसरा पद आपका प्रधान होगा, और उन दोनों के बीच में जो चिन आएगा, जो आपका निशान आएगा, वो कारक क्या होगा? लुप्त होगा, अब यहाँ पर ट्रिक कैसे समझनी कोशिष करेंगे, तो दूसरा जो रूपद होगा आपका वो कैसा होगा आपका छोटा होगा अग्जाम्पल की रूपए समझने ही कुशिश करते हैं जैसे कि यश प्राप्त तो इसको क्या कह सकते हैं आप यश को प्राप्त तो यहां पर देखो कोई आपका लुप्त हो रखा है क्या बोला था मैंने आपको का लिए आपका लुप्त तो रखा था या फिर राज कुमार राजा का कुमार मतलब राजा का बेटा तो का क्या था यहां पर आपका लुप्त था तो जहां पर आपका कारक्चिन लुप्त तो वो क्या कहलाएगा आपका तत्पुरुस समास कहलाएगा और तत्पुरुस समास के कितने भेद होते हैं तो तत्पुरुस समास के 6 भेद होते हैं कौन-कौन से ध्यान रखेगा समास के भी 6 भेद होते हैं और तत्पुरुस समास के भी 6 भेद होते हैं कौन-कौन से चलिए एक-एक करके सबको समझानी कोशिश करता हूँ मैं आपको, पहला आपका करमतत्पुरूश का लाएगा, पूर अग्जाम्पल जैसे कि मैं आपको बताथा यश्प्राप्त, तो किसको प्राप्त था, यश्को प्राप था तो वो भी तत्पुरुस समास में आपका करम तत्पुरुस का अग्जामपल था वैसी दूसरा करन तत्पुरुस जिसमें आपका से या के दुआरे का लोप होगा जैसे कि आपका भै भीत भै भीत क्या होगा अगर आप इसको खोलोगे तो भै से भीत क्या हो रहा है आपका से से लुप तो था है आपर अगर आप इसी को चेंज करोगे भै को भीत तो भै को भीत जमा सही वर्ड बना नहीं भै से भीत यानि कि डर्स के मारे वो क्या गर रहा था? वो आपका घब्रा रहा था इसलिए जो आपका लुप्ट होगा जो आपका हुहाँ पर चिन लुप्ट होगा उसी में वो फट होगा किसी ओर में आप फट करके बैट लुप्ट बिठा गए तुल्सी को कृत नहीं बैठेगा, ये क्या मतलब हुआ, तूल्सी के द्वारा रचित होता है, तुल्सी के द्वारा बनाया हुआ, तो तूल्सी द्वारा कृत है, तो इसको क्या कहते है, करन तत्पूरुष का आ जाता है, तीसरा, आपका के लि NBA का लोब होगा, जैसे की मैं अपादान तत्पुरूस जिसमें आपका से यानि कि अलग होने का लोप होगा जैसे कि धन हीन जैसे धन से हीन मतलब धन के से क्या हो गया हो गहीन हो गया विलुक्त हो गया तो यहाँ पर क्या था और किसी चीज को बिठा कर देख लो जैसे धन के लिए हीन नहीं हो जाएगा धन के लिए इनने धन से हीन होता है, धन को हीन लगा लो, धन से हीन लगा लो, या फिर किसी और तरीके से लगानी कोशिश करो आपका नहीं होगा, से आपका देखो यहाँ पर भी आता है, अपादान में भी और करण में भी आता है, लेकिन यहाँ पर जो होगा, अपादान मे में आएगा और जो आपका अलग ना हो रहा होगा वो आपका करण तत्पुरूस में आएगा यह समझने की कोशिश कीजिएगा नेक्स्ट आपका संबंद तत्पुरूस जिसमें आपका का के और की का लोप होगा अग्जाम्पल के तौर पर जैसे की देश वाशी तो देश का वाशी या फिर घुड दोड गोड की दोड तो देख सकते हो का और की का लोप था तो क्या कहलाएगा आपका संबंध तत्पुरुस कहलाएगा नेक्स्ट है आपका अधिकरण तत्पुरुस जिसमें आपका में या फिर पर का लोप होगा जैसे कि लोक प्रिय, लोक में प्रिय या घुड सवार, घुड पर सवार तो देख सकते हो मे और पर का लोपो रहा हो, जहाँ पर आपका इस चीज का लोपो वो क्या कहलाएगा? अधिकरन तत्पुरुस कहलाएगा, तो ये छे आपके तत्पुरुस समास के उधारण थे उनके भेद थे, चलिए आगे चलते हैं अपने समास में, तो तीसरा क्या होग आपका, next है आपका करमधारक समास, शाब्दिकर्थ में क्या बोलेंगे इसे, कि जिस समास का उत्तरपद परधान तथा दोनों पद में विशेशन, विशे या फिर उपमा, उपमे में संबंध होता हो, तो उसे क्या कहेंगे करमधारक समास कहेंगे, मतलब जिसका पहला पद क बीन क्या हो विशेशन ओ निंतो उपमानो तो क्या कहलाएगा आपका करमधारक समास कहलाएगा तो ये तो ओगी शापदिक अर्थ अब ट्रिक देख लेते क्या होगा तो देखें विघ्रय करने पर मतलब उसको तोड़ने पर माध्य में मतलब बीच में है जो या क्ये समान अ प्रमल के समान चरण, काली मिर्च, काली है जो मिर्च, नर सिंग, सिंग के समान नर, तो देख सकते हैं आप है जो के समान, है जो या के समान, इन दोनों आते ही आते हैं आपके, अगर विगरे करने पर तोड़ने पर आपका है जो या के समान आएंगे, तो करमधारक समास कहला नेक्स्ट आपका दिवगु समास, दिवगु समास में क्या होता है, तो जिस समास का पहला पद संख्या वाचक हो, तो दिवगु समास होता है आपका, ट्रिक कैसे याद रखेंगे, तो पद आपका जो पहला पद, यानि कि पर्थम पद होगा, वो क्या होगा, संख्या वाच का समू, तीन क्या है, संख्या है, पंच वटी, तो पांच क्या हो गया आपका, पांच विरिक्षों का समू, संख्या है, नव रतन, यानिकी नो रतनों का समू, तो क्या कहलाएगा आपका वहाँ पर वो संख्या वाचक, और क्या कहलाता है कौन सा समास, दिगू समास, तो नेक्स्ट है आपका दुवंद समास जिस समास के दोनों पद परधान हो और विग्रे करने पर और तथा या या फिर अथवा लगता है तो वो क्या कहलाएगा आपका दुवंद समास कहलाएगा तो ध्यान रखेगा विग्रे करने पर आपका और तथा या या अथवा आए तो क्या कहलाएगा आपका द्वंद समास कहलाएगा अब इसके ट्रिक क्या है तो ध्यान रखेगा दोनों शब्द एक दूसरे के विपरीत होते हैं उल्टे होते हैं आपको बस इतना ध्यान रखना है या फिर इन दोनों चीनों के बीच में उल्टों के साथ-साथ बीच में क्या आएगा आपका योजक्चीन भी आएगा, योजक्चीन जो होता हो कभी-कभी नहीं आता है, लेकिन एक दूसरे के विपरित जरूर होते हैं, जैसे कि अच्छा, बुरा, अच्छा या बुरा, बीच में या आ रहा है, और दोनों शब्द क्या है, उल्ते हैं एक दूसरे के, अब उल्टे होंगे तो क्या कहलाएगा आपका द्वेंद समास कहलाएगा Next आपका बहुवरिय समास अब यह क्या है शाबदिकर समझते हैं जिस समास का कोई भी पद परधान नहों और दोनों पद मिलकर किसी तीसरे पद की ओर संकेत करते हैं तो क्या कहलाएगा आपका बहुवरिय समास कहलाएगा, ध्यान रखेगा इसका कोई भी पद प्रधान नहीं होता है, किसी दूसरे पद की और दूसरे शब्द की और क्या कहलाता है, ये इशारा करता है, संकेत करता है, अब यहां ट्रिक क्या है, तो ध्यान रखेगा विग्र अंबर है जिसका कौन है जिसका पील अंबर है तो किशन जी है चतुर मुख चार मुख है जिसके कौन किसके है चार मुख ब्रह्मा जी के लंबोदर लंबा उदर है जिसका किसका है गनेश जी का तो देख रखते हो आप शब्द आपका दशानन पितामवर चतुर मुख या फ अंकेत क्या कर रहे हैं किसी और की तरफ कर रहे हैं तो ऐसा आपका हो तो क्या कहलाएगा आपका बहुवरी समास कहलाएगा अब यहां समझने की बात यहां पर यह है कई कई जगा पर आपको एक अग्जामपल दे दिया जाएगा और वहां पर आपका बहुविरी समाज भी होगा और वहां पर आपका करमधारक समाज भी होगा अग्जामपल के रूप पर नील कंठ तो नील कंठ जो है आपका वो बहुवरी समास भी है और वो करमधारक भी समास है तो वहाँ पर आप आंसर किसको प्रेफर करोगे तो ध्यान रखेगा नीला है कंठ जिसका मतलब शंकर भगवान क्या कर रहे हैं किसी और की और संकेत कर रहे हैं तीसरे शब्द की और तो हम उसको बहुवरी समास मानेंगे तो ध्यान रखेगा इन बातों को कि एक ही शब्द का आपको दो आपके समास भी हो जाते हैं जैसे यह एक्जामपल रूपे में ने आपको बताया तो वो आपका बहुवरिय समास होगा बस इन दोनों में ही होता है बाकी किसी में नहीं होगा तो अगर ऐसा हो तो हमेशा हम प्रैफर करेंगे बहुवरिय समास का क्योंकि सबसे बड़ा समास और सबसे important समास माना जाता है इसको तो ये 6 important समास थे आज हमारी क्लास में जो की अच्छी तरीके से ट्रिक के माध्यम से मैं आपको समझानी की कोशिश करी है तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखके बताएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी अगर इस वीडियो में किसी theoretical portion में कोई doubt हो कोई query हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजेगा मैं आपको reply जरूर करूँगा तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगी हो कर राओड़ वीडियो में कार अगर कर, बस्सक्मूभे लगी तो आज की वीडियो और वीडियो